अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। तो आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं hare matar ki vadi, या इसे बरी भी कहते हैं। और अब मटर का सीज़न ख़त्म होने वाला है, तो आप इसे साल भर स्टोर करके रख सकते हैं, जब चाहें इसकी सब्ज़ी बना सकते हैं। और चलिए हम इसको मटर की vadi बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दो किलो हमने यहाँ पर हरी मटर ले ली है, वो भी क-, जो कड़क दाने वाले होते हैं वाले मटर हमने यहाँ पर ले लिए हैं। इसको धोकर हमने अच्छी तरीके से साफ़ कर दिया है, बॉयल वगैरह नहीं करना है, इसको कच्चा ही रहने देना है। तो एक मिक्सी जार में हम सबसे पहले दो टेबलस्पून जीरा ले लेंगे और आठ से दस हमने यहाँ पर सूखी लाल मिर्च ले ली है और इसको सूखा ही हम इसको दरदरा सा पीस लेंगे। ये देखिए हमने इसको दरदरा पीस लिया है। तो अब इसी मिक्सी जार में हम मटर डालेंगे और मसालों को अलग हमने रख दिया है। मटर को थोड़ा-थोड़ा डालकर हम दरदरा सा पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा दरदरा हम नहीं रखेंगे, बस थोड़ा सा दरदरा ही रखेंगे। और ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी आप डाल सकते हैं अगर मटर नहीं पीस रही हो तो। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको पीस लिया है। तो इसी तरीके से हम सारे मटर को पीस लेंगे। और इसी तरीके से आप चाहें तो चना दाल की vadi या फिर मटर की दाल की vadi भी बना सकते हैं। तो चलिए सारे मटर को हमने पीस लिया है। तो यहाँ पर हमने ले ली है एक गुंडी और या एक गड्डी हमने यहाँ पर हरी प्याज ले ली है और थोड़ी सी हमने धनिया की पत्ती ले ली है। इसको दोनों को हमने बारीक काट लिया है, इसको डाल देंगे। और इसमें हम कोई मसाले वगैरह नहीं डालेंगे, बस इतनी सी चीज़ें हमने डालना है, क्योंकि जब ये मसालों में बनेगी तो इसके अंदर अपने आप इसका फ्लेवर आ जाएगा, तो हमें ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसको अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर लिया है और vadi बनाने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो चलिए हम vadi बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक प्लेट ले ली है। प्लेट पर हमने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया हल्का सा, ताकि vadi जब हम बनाए तो वो आसानी से निकल सके। तो जैसे हम पकौड़ी वगैरह बनाते हैं, बिल्कुल छोटी-छोटी सी vadi यहाँ पर हम बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम vadi बना लेते हैं। तो इसी तरीके से आप बनाकर इसको साल भर स्टोर करके रख सकते हैं। तो इसी तरीके से आप vadi को बनाकर तैयार कर लें। और आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं मैंने मिक्स दाल की vadi भी बनाई थी, badi हमने बनाकर तैयार किया था, उसकी भी रेसिपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। आप चाहे तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको दे दूँगी। तो ये देखिए हमने सारी vadi बनाकर तैयार कर ली है। अब बस हमें इसे धूप में सुखाना है।
ये देखिए, देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है। तो ये देखिए, धूप में हमने vadi को रखा हुआ है। दो से तीन दिन लगेंगे इसको सूखने के लिए। तो दिन भर इसे धूप में रखें और रात को इसको घर में लेकर आ जाएं और इसको कपड़े से ढक दें। तो दिन भर हम इसको सूखने देंगे। तो ये देखिए, रात हो चुकी है, इसको हम घर में लेकर आ गए हैं और एक दिन में ये सूखने लगी है। जैसे कि हमने थाली में थोड़ा सा तेल लगाया था तो ये बहुत ही आसानी से निकल जा रही है। ये देखिए, तो ये देखिए थोड़े से हमने वरी vadi यहाँ पर हमने निकाल कर रखी है और ये सूख चुका है, लेकिन एक से दो दिन हम इसको और सुखा लेंगे। तो ये देखिए, हमारी बरी और vadi बनकर तैयार है हरे मटर की। काफ़ी क्रिस्पी बनी है, बहुत ही अच्छी तरीके से सूख चुकी है, बहुत ही बढ़िया हो चुकी है ये। तो इसे आप साल भर स्टोर करके रख सकते हैं, किसी एयरटाइट कंटेनर में इसको रख दें। ये देखिए, इस तरीके से इसको स्टोर करें और जब भी आपको दिल करे सब्ज़ी बनाने की तो मसालेदार vadi ki sabji बनाकर तैयार करें और इसको ढक्कन लगाकर अच्छे तरीके से स्टोर करके रख दें। और ज़रूरत पड़े तो बीच-बीच में इसको धूप दिखाते रहें। तो हमारी vadi बनकर तैयार है। और आपको अगर ये रेसिपी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं ये hare matar ki vadi की रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।